हेलो फ्रेंट्स कैसे आप सब याशे करता हूं आप सब ठीक होंगे चुंगे मिला नाम सुदिर और आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नमबर 12 और इस चैप्टर नमबर 12 में हम पढ़ना है मरीन क्रियेचर्स यानि कि ऐसे जानवर जो समुद्रों में रहते हैं ठीक ना उनके ब बहुत ही अलग होते हैं क्योंकि इनके पास एक अलग तरीके के खुबी होती है तो चलिए शुरू करते हैं पहले नमबर पर पहले नमबर लिखा था स्मॉलेस्स मरीन मैमल इन दा वर्ल्ड तो दुनिया का सबसे छोटा मैमल ठीक है लेकिन वह कैसा होना चाहिए मरीन होना पैज़े तो कौन है तो इसका नाम है मरीन और्टर क्या नमए उसका मारीन अथा लिखे लेंगे मारीन होर्टर मतलब वत ми भीलाओ होता है ठीक है चलिए Second number The fish has the most number of eyes Six eyes ऐसी कौन से मचली है जिसके पास छे आखे होती है तो इसका नाम है Spookis क्या नाम है Spookis S-O-O-K-I S-H Spookis अगला है The heaviest bony fish in the world यानि की ऐसी मचली जिसकी जो हड़ी होती है वो बहुत ही जादा कैसी होती है Heavy होती है भारी होती है वो कौन है तो यह है आपकी Shunfish इसका नाम है Shunfish S-U-N-S-H F-I-S-H Shunfish ठीक ना मलब इसकी हड़ी जो होती है वो बहुत heavy होती है बहुत ही भारी होती है Question number 4 One of the most poisonous edible fish in the world यानि की सबसे जहरीली मचली कौन सी है नाम क्या है Pufferfish क्या नाम है Pufferfish P-U-F-E-R Puffer F-I-S-H Fish Pufferfish ठीक The only known fully warm-blooded fish देखिए जो blood होते है जो मचली होती है वो cold-blooded animal होते है ठीक है ना लेकिन यहाँ पर क्या लिखा है कि warm blood है यानि कि जिनका गर्म खूँज होता वो गर्म होता है तो कौन है उपा इस मचली का नाम क्या है U-P-A-H उपा ठीक है अगला है 6th number The fish that can generate an electric charge up to 600 volt यानि कि ऐसे fish जो generate करती है electric charge 600 volt की तो इसका नाम क्या है तो इसका नाम है electric eel electric eel ठीक चले आगे आते हैं question number 7 पे a fish that can change texture and color blend with its surrounding यानि कि ऐसी मचली जैसे girgit होता न अपने आसपास के रंग को बदल लेता है देखके उसी तरीके से ये मचली भी है जो अपने color को बदल लेती है ठीक है अपने surrounding के हिसाफ से तो इसका क्या नाम है cutter fish C-U-T-T-R cutter fish F-I-S-H fish जो उड़ती है ठीक है ठीक है तो इसका नाम है आपका क्या flying fish क्या नाम है इसका flying fish F-L-Y-I-N-G flying fish ठीक है अगला है marine animal equipped the hundreds of tiny little fish at the end of each arm to move देखिए ऐसी कोई से देखिए वैसे जो starfish है ना ये कोई मचली नहीं एक तरीका कीडा होता है आप देखिए यहां पर क्या होता है कि इनके जो pair होते हैं नीचे इन में बहुत छोटे छोटे pair होते हैं और इसनी pair उसे remove करता है तो ये कौन है ये हैं आपका starfish ठीक है ना starfish कोई fish नहीं है एक कीडा है चलिए तो यहां पर वीडियो खत्म होता है मिलते अपने अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार